अनुभव बढ़ने के साथ साथ यदि आपने अपने business को, स्ट्रगल आपका खत्म, आपने सारी चीजों को एस्टेब्लिश कर लिया, सेट कर लिया, अब जरूरत है मार्केट में आपकी ब्रांड वैल्यू होगी और ब्रांड वैल्यू केवल एक ही तरीके से बनती है। हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है डॉक्टर अमित माहेश्वरी, मैं सीईओ एंड फाउंडर डायरेक्टर हूं मेटास ओवरसीज लिमिटेड कंपनी का। हमारी company stainless steel modular kitchen की मैन्युफैक्चरिंग एंड एक्सपोर्ट करती है। आज पूरे भारतवर्ष में हमारे फ्रेंचाइजी शोरूम और डीलरशिप शोरूम है। हमने अपने business को स्केल अप किया क्योंकि हमने समझा कि business को स्केल अप करने का सही तरीका क्या है और सही तरीके को कैसे इंप्लीमेंट किया जाए और इंप्लीमेंट करने के बाद कैसे टीम बिल्डिंग करके अपने business को नेक्स्ट लेवल पर ले जाया जाए। आज इसी विषय पर हम बात करने वाले हैं। आप लोगों ने कई बार एक वर्ड सुना होगा, ईसीजी। जनरली मेडिकल साइंस का एक ही टर्म है, जब किसी की बॉडी में किसी तरह की कोई प्रॉब्लम होती है तो उसका ईसीजी टेस्ट किया जाता है, जिससे हमें ये पता लगता है कि हार्ट बीट के अकॉर्डिंग कहां कहां क्या क्या प्रॉब्लम आ रही है। और ईसीजी मशीन हमें ये बता देती है कि उस बॉडी में जो पूरा का पूरा सिस्टम है वो ठीक तरीके से काम कर रहा है या नहीं कर रहा है और ग्राफिकली कहां कहां पर क्या एरर आ रही है। ठीक यही बात business पर लागू होती है। एक entrepreneur जब business का शुभारंभ करता है ना, तो शुभारंभ करते समय वो बहुत सारी चीज़ों को ट्राई करता है, इंप्लीमेंट करता है और बहुत सारा काम करता है, लेकिन कहीं ना कहीं ऑपरेशन एंड मैनेजमेंट में फंसा रह जाता है, जिसकी वजह से वो अपने business को एक्सेलरेट नहीं कर पाता, मतलब business को स्केल अप नहीं कर पाता। आज इसी विषय पर हम बात करेंगे, लेकिन इसी जो मेडिकल साइंस का एक टर्म है उसको हमने कन्वर्ट किया एक business टर्म में। E stands for entrepreneur, C stands for circle, G stands for growth. Entrepreneur circle of growth. हम ये कैसे समझें कि एक entrepreneur का जो ग्रोथ का सर्कल है ना वो कैसे काम करता है। और अगर आपने एक बार इस बात को अच्छे से समझ लिया ना तो आपको ये पता चल जाएगा कि इस पूरे entrepreneur Circle of Growth में आप कहां पर हैं और नेक्स्ट लेवल पर पहुंचने के लिए आपको क्या-क्या करना है। तो सबसे पहली बात, entrepreneur Circle of Growth को देखा गया तो देखा गया कि इसमें छह तरह के सर्कल है। सबसे पहला होता है लर्निंग जोन, दूसरा ग्रोपिंग जोन, तीसरा स्ट्रगलिंग जोन, चौथा मैनेजिंग जोन, उसके बाद ग्रोथ एंड डेवलपमेंट जोन और उसके बाद आता है एक्सेलरेशन। अब इसी विषय पर हम बात करने वाले हैं कि जब आप अपने business का शुभारंभ करते हैं तो कैसे एक्सेलरेशन पर जाएं और business को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाएं। तो सबसे पहली बात करते हैं लर्निंग जोन। लर्निंग जोन में वो सारे लोग आते हैं जो एक business का स्टार्टअप करना चाहते हैं और स्टार्टअप करने से पहले बहुत सारी एकेडमिक और क्वालिफिकेशन वो कंप्लीट कर चुके हैं। जैसे आपकी एकेडमिक क्वालिफिकेशन हो गई, आपकी प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन हो गई, किसी ने बीबीए किया है, किसी ने एमबीए किया है, किसी ने सीए किया है, किसी ने बीटेक किया है, किसी ने किसी डिफरेंट इंडस्ट्री में जाकर उस इंडस्ट्री से रिलेटेड कोई कोर्स किया है। वो कोर्स करने के बाद या डिप्लोमा करने के बाद या डिग्री होल्ड करने के बाद या सर्टिफिकेशन करने के बाद वो तैयार होते हैं अपने business का शुभारंभ करने के लिए या उस इंडस्ट्री में काम करने के लिए, जिसके लिए वो करते हैं क्या, इंटर्नशिप। कहते हैं कि भाई जिस इंडस्ट्री में काम करना है ना उस इंडस्ट्री में सही लर्निंग करनी है तो किसी इंडस्ट्री एक्सपर्ट के साथ जाओ और उसके पास जॉब करो, आसानी से बहुत सारी चीज़ें लर्निंग के माध्यम से आप सीख जाएंगे। या आप अंडर ट्रेनिंग भी किसी के साथ मिलकर काम कर सकते हैं, चीज़ों को सीख सकते हैं, समझ सकते हैं। बहुत सारे लोग लर्निंग जोन को कंप्लीट कर चुके हैं और लर्निंग जोन को कंप्लीट करने के बाद अब उनके सामने जो नेक्स्ट जोन आ गया that is groping zone. और जो ग्रोपिंग जोन है ना, वहां की सबसे बड़ी समस्या क्या है, ग्रोपिंग का मतलब होता है अंधकारमय।
सब कुछ कंप्लीट कर लिया लेकिन जीवन अंधकार में है। अब वो सोच रहे हैं कि करे क्या। इस इंडस्ट्री में उन्होंने देखा कि बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट स्ट्रीम है। जैसे मान लीजिए मैं मॉडुलर किचन इंडस्ट्री की बात कर रहा हूं, तो मॉडुलर किचन इंडस्ट्री में स्टेनलेस स्टील मॉडुलर किचन में स्टील सप्लाई करना एक फील्ड है, लेजर कटिंग एंड बेंडिंग करना एक फील्ड है, पेंट करना एक फील्ड है, हार्डवेयर सप्लाई करना एक फील्ड है, हार्डवेयर की मैन्युफैक्चरिंग करना एक फील्ड है, मॉडुलर किचन बनाना एक फील्ड है, मॉडुलर किचन बना के उसका डिस्ट्रीब्यूशन करना एक फील्ड है, डिस्ट्रीब्यूशन के अलावा खुद रिटेल करना एक फील्ड है, एक्सपोर्ट करना एक फील्ड है। इस पूरे के पूरे सर्कल में से एक अंधकारमय जीवन हमें ये बताता है कि हमें इनमें से किस डायरेक्शन में जाना है ताकि हम सफलता हासिल कर सकें। उसके लिए वो क्या कहता है कि मेरे लिए इस business में सुटेबल करियर क्या है और इस स्ट्रीम में मैं किस स्ट्रीम का वर्क करना शुरू करूं। मतलब इस सामंजस्य में वो व्यक्ति पड़ा रहता है। और एक बार वो सामंजस्य से बाहर निकल जाए और डिसाइड कर ले कि मुझे ग्रोपिंग स्टेज से पार होकर डिसाइड कर लेना है कि मुझे ये business करना है और इस business में इस डिवीजन में या इस स्ट्रीम में काम करना है, तो समझ लीजिए वो आसानी से अपना करियर बना सकता है। मान लीजिए आपने डिसाइड भी कर लिया कि मुझे इस इंडस्ट्री के इस स्ट्रीम में काम करना है, तो यहां शुरू हो जाता है उसका स्ट्रगलिंग जोन। और स्ट्रगलिंग जोन का मतलब क्या है? अरेंजमेंट्स ऑफ फंड। एक बिजनेस ओनर को, चाहे वो एस्टेब्लिश बिजनेस ओनर हो या एक स्टार्टअप हो या एक फर्स्ट एक्सपीरियंस अपनी लाइफ में कर रहा हो business की, सभी को अरेंजमेंट ऑफ फंड करना ही पड़ता है। अब अरेंजमेंट ऑफ फंड कैसे हो सकता है? अपना खुद की सेविंग हो सकती है या पेरेंट्स से, रिलेटिव से या फ्रेंड से अमाउंट उन्होंने लिया हो सकता है as a loan, as a उधार लिया होता है जिससे वो business शुरू करते हैं। ज़्यादातर यही तरीका होता है। जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग बिजनेस ओनर होते हैं वो तो पास्ट परफॉर्मेंस के आधार पर लोन के लिए अप्लाई करते हैं और उनको लोन मिल जाता है, या किसी भी business का प्रोजेक्ट प्लान करते हैं और प्रोजेक्ट के आधार पर उनको लोन मिल जाता है। उसके बाद सेटअप, पैसा आपको मिल गया, उसके बाद जरूरत होती है business का सेटअप करने की, जो अपने आप में एक टिपिकल टास्क होता है। क्यों? क्योंकि आपको business का एक्सपीरियंस नहीं है। तो आप सेटअप जब करते हैं तो बहुत सारी चीजें बिल्कुल सही दिशा में जाती हैं, कुछ चीजें गलत दिशा में भी चली जाती हैं। लेकिन जैसे जैसे हम काम करना शुरू करते हैं हमें पता लगता है हमने कहाँ कहाँ गलती की और उस गलती को हम सुधार की ओर लेकर जाते हैं। फिर आपका आ गया infrastructure development and starting of operation. और ऑपरेशन का मतलब, मैं मेडिकल साइंस के ऑपरेशन की बात नहीं कर रहा, यहाँ ऑपरेशन का मतलब है business का ऑपरेशन। जैसे आपकी परचेजिंग कहाँ से होगी, आप सेल करेंगे तो उसका नेटवर्क क्या होगा, मार्केटिंग कैसे करेंगे, मटेरियल सेल होगा तो जाएगा कैसे, डिस्पैच के अलावा आप पैकेजिंग किस तरह से करेंगे, पैकेजिंग के अलावा आफ्टर सेल सर्विसेज कैसे देंगे, उसकी बिलिंग कैसे होगी, उसका शिपमेंट कैसे होगा या ट्रांसपोर्टेशन कैसे होगा। बहुत सारी चीज़ों को आप डिसाइड करते हैं और business ऑपरेशन तैयार कर लेते हैं। क्योंकि आप एक स्ट्रगलिंग जोन में हैं तो स्टार्टिंग फेज में सब चीज़ आपको फर्स्ट टाइम करनी होती है और फर्स्ट टाइम करते समय जो भी प्रॉब्लम आती है उस प्रॉब्लम को आप रेक्टिफाई करते हैं और स्ट्रगलिंग जोन में अपने काम का शुभारंभ कर लेते हैं। और जब सब कुछ ठीक हो जाता है तो फिर आप आ जाते हैं मैनेजिंग जोन में। स्ट्रगल आपका खत्म, आपने सारी चीज़ों को एस्टेब्लिश कर लिया, सेट कर लिया। अब ज़रूरत है जो चीज़ें आपने बनाई है, डेवलप की है, जो गलतियां हुई थी उनको रेक्टिफाई किया और रेक्टिफाई करने के बाद जब सेटअप तैयार हो गया तो आपका काम है उसको मैनेज करना। और मैनेजमेंट में सबसे इंपॉर्टेंट क्या रहता है कि सेल्स की ग्रोथ आपके पास है। और सेल्स की ग्रोथ को लाने के लिए हमें क्या करना होता है, सबसे पहले मार्केटिंग। और स्टार्टिंग फेज में आप मार्केटिंग के अलग अलग तरीके का इस्तेमाल करते हैं। ऑफलाइन मार्केटिंग है, ऑनलाइन मार्केटिंग है, वन टू वन मार्केटिंग है, B to B marketing, C to B to C marketing, B to G marketing, B to E marketing, हर तरह की मार्केटिंग आप करते हैं। अगर मार्केटिंग से संबंधित आपके मन में कोई भी प्रश्न है ना, तो इस बिजनेस चैनल पर मार्केटिंग की बहुत सारी वीडियोस दी हैं कि मार्केटिंग कैसे की जाए। फाइन। उसके बाद आप सेल्स पर फोकस करते हैं। सेल्स पर फोकस करने के लिए आपको फोकस करना होता है लीड्स पर, ताकि मार्केटिंग के बाद लार्ज नंबर ऑफ लीड आपके पास जनरेट हो और उन लीड्स को आप सही तरीके से फॉलो करें ताकि बेहतर सेल्स हो। लेकिन लीड को फॉलो करने के लिए आपको मैनेज करना पड़ता है स्टाफ को। अगर आपका स्टाफ फुल्ली ट्रेन नहीं है, अलाइन नहीं है और उनको ये पता ही नहीं है कि काम करने का प्रोसेस क्या है, तो वो लीड को नर्चर नहीं कर पाएंगे और नर्चर नहीं कर पाएंगे तो लीड सेल्स में कन्वर्ट नहीं होगी। इसीलिए जरूरत होता है सही स्टाफ को ठीक तरीके से ट्रेंड करके इस काबिल बनाना कि वो लीड्स को सेल्स में कन्वर्ट कर सके और सेल्स डील्स क्लोज कर सके। इसके लिए जरूरत होती है आपको फाइनेंस मैनेज करना है कि आपके मनी का इनफ्लो कितना है, आपकी मनी का आउटफ्लो कितना है, मतलब पैसा कहाँ कहाँ से आना है, कब कब आना है, पैसा कहाँ कहाँ जाना है, कब कब जाना है, आपके जो सेलिंग प्राइस है उसमें आपका ग्रॉस प्रॉफिट कितना होने वाला है, उस ग्रॉस प्रॉफिट के ऊपर कितना ऑपरेटिंग कॉस्ट आने वाला है ताकि आप नेट प्रॉफिट कमा सकें। तो ये सारी चीज़ आपको मैनेज करनी होती है और साथ ही साथ मैनेज करना होता है पूरा का पूरा ऑपरेशन। अगर आप ट्रेडिंग करते हैं तो मटेरियल परचेज से लेकर सेल्स तक, अगर आप मैन्युफैक्चरिंग करते हैं तो मैन्युफैक्चरिंग से लेकर सेल्स तक और आफ्टर सेल्स के सारी प्रॉब्लम्स को आपको मैनेज करना होता है। स्टार्टिंग फेज में जब आप टीम रखते हैं ना, तो वो टीम हर एक चीज़ के लिए एक्सपर्ट नहीं होती, लेकिन धीरे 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 समय अवधि के अनुसार वो टीम आपके साथ मिलकर ट्रेंड होती रहती है और आपका business मैनेजमेंट में भी ठीक तरीके से चलने लगता है। लेकिन प्रॉब्लम क्या है, स्मॉल स्केल बिजनेस ओनर ना business के फर्स्ट जोन से निकलने के बाद सेकंड जोन और सेकंड जोन से निकलने बाद थर्ड जोन में जब आता है तो लगभग आजीवन वो थर्ड जोन में ही फंसा रहता है। उसका काम ही रहता है business को मैनेज करना, क्योंकि उसको मैनेज करने के लिए सेकंड लीडरशिप जनरेट करने की आदत नहीं होती या नॉलेज नहीं होती, जिसकी वजह से हमेशा वो मैनेजमेंट में ही फंसा रहता है। तीसरी जो स्टेज है वो है डेवलपमेंट एंड ग्रोथ स्टेज। अब ये डेवलपमेंट एंड ग्रोथ केवल तभी संभव है जब आपका business प्रॉपरली मैनेज्ड हो। जब एक बार business प्रॉपरली मैनेज्ड हो जाएगा तो आपको सेकंड लीडरशिप जनरेट करनी है जो आपके business में टीम बिल्डिंग करके आसानी से business को ठीक तरीके से मार्केट कर पाए। ध्यान रखिएगा, मैनेजमेंट में जब सेकंड लीडरशिप जनरेट होती है, जो आप ही के समय पर आप ही के जैसा काम वैसे करते हैं जैसे आप किया करते हैं, तो समझ लीजिए आपकी सेकंड लीडरशिप बनकर तैयार हो गई है। और अगर business में सेकंड लीडरशिप तैयार नहीं है ना, तो हमेशा आपको ऑपरेशन में फंसा रहना पड़ेगा। business के जितने भी स्टेप्स हैं हर स्टेप में आप इन्वॉल्व रहेंगे। तो आपको जरूरत क्या होगी डेवलपमेंट एंड ग्रोथ करने के लिए, एक ऐसी टीम डेवलप करने की जो आपके बिहाफ पर आपके जैसा काम आप ही के हिसाब से कर सके। उसके बाद जब टीम डेवलप हो जाएगी तो जरूरत होगी मार्केटिंग की ग्रोथ करने की, मतलब आप जितनी ज्यादा मार्केटिंग करेंगे उतना ज्यादा लीड जनरेट होंगे और जितना ज्यादा लीड जनरेट होंगी उतना ज्यादा सेल्स कन्वर्जन होगा और ज्यादा सेल्स कन्वर्जन को संभालने के लिए आपको और दोबारा नई टीम चाहिए होगी जो आपकी एग्जिस्टिंग ट्रेन टीम के अंदर लगातार ट्रेनिंग लेती रहेगी और अपग्रेड होती रहेगी। उसके बाद जब आपका business टीम वाइज बिल्कुल सेट हो जाए, मार्केटिंग वाइज ग्रोथ पर आपकी मार्केटिंग आ जाए, नंबर ऑफ लीड्स आपके पास बढ़ जाए और सेल्स का वॉल्यूम बढ़ जाए, तो जरूरत होगी एग्जिस्टिंग क्लाइंट के साथ business को डेवलप करने की। और वो क्या होगा, आपके नए प्रोडक्ट्स और नई सर्विसेज। आप नया तो केवल तभी कर पाएंगे ना जब पुराने को सेट कर पाएंगे। पुराना ही business अगर पिछले ही प्रोडक्ट्स आपके प्रॉपरली डिस्ट्रीब्यूशन पे नहीं आ रहे हैं, तरीके से सेल नहीं हो रहे हैं, लीड जनरेट नहीं हो रही है, business का ऑपरेशन ठीक नहीं चल रहा है, तो आप कभी भी नए प्रोडक्ट के डेवलपमेंट के बारे में सोच ही नहीं पाएंगे। ये केवल तभी संभव है जब आपकी सेकंड लीडरशिप आसानी से डेवलप हो जाएगी। अब एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है, entrepreneur Circle of Growth में लोग लर्निंग जोन से ग्रोपिंग जोन, ग्रोपिंग जोन से स्ट्रगलिंग जोन तक आ जाते हैं, लेकिन जनरली स्ट्रगलिंग जोन से लेकर मैनेजिंग जोन और मैनेजिंग जोन से लेकर डेवलपमेंट जोन में ही फंसे रहते हैं, क्योंकि जब भी वो मैनेजिंग कर रहे होते हैं तो कुछ टीम डिस्ट्रैक्ट हो जाती है या निकल जाती है, जिसकी वजह से फिर स्ट्रगलिंग शुरू हो जाती है। टीम दोबारा बन के तैयार है तो डेवलपमेंट करते हैं, डेवलपमेंट करते हैं तो फिर टीम डिस्टर्ब हो जाती है, फिर दोबारा उनको स्ट्रगलिंग जोन में आना पड़ जाता है, जिसकी वजह से वो कभी भी एक्सेलरेशन जोन में जा ही नहीं पाते। अगर आप कुछ बातों का ध्यान रखें तो आप आसानी से अपने business को ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के बाद एक्सेलरेशन में ले जा सकते हैं। और उसके लिए करना क्या होगा, आपको इन बातों को ठीक तरीके से ध्यान देना होगा। अगर आपको business को एक्सेलरेशन पर लेकर जाना है तो आपके पास एक लार्ज नंबर ऑफ टीम होनी चाहिए, ताकि वो टीम सेकंड लीडरशिप के अंतर्गत सही तरीके से काम कर सके। अगर हर जगह आप ही डायरेक्ट इन्वॉल्व हैं तो आप कभी भी एक्सेलरेशन पर नहीं जा सकते, बल्कि आप ऑपरेशन में ही फंसे रहेंगे। Next, new venture unit and infrastructure. जब एक बार आपके business में आपकी पूरी टीम सेट हो जाए तो जरूरत होती है न्यू वेंचर यूनिट शुरू करने की। कहते हैं ना, अनुभव बढ़ने के साथ साथ यदि आपने अपने business को पैरामीटरली सभी तरह से नहीं बढ़ाया तो कहीं ना कहीं आप घटना शुरू हो जाएंगे। इसका मतलब अब जरूरत है आपको अपने नए इंफ्रास्ट्रक्चर, नए वेंचर को स्टार्ट करने की और मल्टीपल ग्रोथ हासिल करने के लिए आपके सेल्स और रेवेन्यू पर फोकस करने की। मल्टीपल ग्रोथ केवल तभी संभव है जब आपकी सेल्स बढ़ेगी, आपका रेवेन्यू बढ़ेगा। ध्यान रखिए, कंपटीशन के इस दौर में अगर आप आगे बढ़ने का प्रयास नहीं करेंगे तो बिना आगे बढ़े भी आप पीछे रह जाएंगे। क्यों? क्योंकि बहुत सारे लोग आगे बढ़ने का निरंतर प्रयास कर रहे होते हैं। तो ऐसे में आपकी मल्टीपल ग्रोथ होनी चाहिए और वो केवल तभी संभव है जब आप सही तरीके से टीम बिल्ड करें, नए वेंचर्स पर काम करें। ब्रांड वैल्यू इन मार्केट, आप किसी भी business को एक्सेलरेशन पर केवल तभी ले जा सकते हैं जब मार्केट में आपकी ब्रांड वैल्यू होगी। और ब्रांड वैल्यू केवल एक ही तरीके से बनती है, हाई क्वालिटी प्रोडक्ट जब कंज्यूमर पसंद करने लग जाता है और कंज्यूमर आपका एक लॉयल कस्टमर बन जाता है, तो वो लॉयल कस्टमर रेगुलर आपके नाम को प्रमोट करता है, आपके ब्रांड को प्रमोट करता है, जिससे आपका सेल्स का वॉल्यूम बढ़ता है और सेल्स वॉल्यूम बढ़ने से रिवेन्यू बढ़ता है, रिवेन्यू बढ़ने से business नेक्स्ट लेवल पर पहुंच जाता है। वाइड नेटवर्क ऑफ business आपको क्रिएट करना है, जिसमें अलग अलग मेथड हो सकते हैं। जैसे आप अपने business को फ्रेंचाइजी कर सकते हैं, डीलरशिप नेटवर्क पर ले जा सकते हैं, सी एंड एफ है, सुपर स्टॉकिस्ट है, इसके अलावा नए इन्वेस्टर्स को अपने business में इन्वाइट करके as a director, as a share holder, as a equity holder, या नए तरीके से business प्लानिंग करके business प्रोजेक्ट की लोन लेकर भी आप business को नेक्स्ट लेवल पर ले जा सकते हैं और आसानी से एक्सेलरेट कर सकते हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट चीज पर आपको ध्यान देना होगा वो होगा आपका business सिस्टम ड्रिवन होना चाहिए। मतलब जहां पर लोग नहीं, लोग केवल एक सिस्टम के अंतर्गत काम कर रहे हैं। मतलब लोग अपने मर्जी से काम नहीं कर रहे, वो काम कर रहे हैं एक सिस्टम के अंतर्गत। जैसे किसी भी business में अगर आप देखें जहां पर लोग आते और जाते रहते हैं, स्टाफ आता और जाता रहता है, लेकिन उसके बावजूद भी काम करने का तरीका नहीं बदलता। क्यों? क्योंकि वहां पर सिस्टम ड्रिवन business होता है। और एक बार जब सिस्टम ड्रिवन business आपके पास होगा तो आप आसानी से उसको एक्सेलरेट कर सकते हैं। आप ध्यान रखिए, एक्सेलरेशन के लिए ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है। इसके लिए चाहिए आपको सही गाइडेंस, सही नॉलेज, सही कंसल्टिंग और सही मेंटोरशिप। और कौन सा कोच, कंसल्टेंट या Mentor आपके business के लिए बेहतर हो सकता है, उसके लिए आप इस वीडियो को जरूर देखें। इसके अलावा business से संबंधित आपके मन में कोई भी प्रश्न हो तो वो प्रश्न हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर अमित माहेश्वरी आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।